नमस्कार, आज हम बात करते हैं पिछले वीडियो के अंतर्गत Lamprey Petromyzon के बारे में जो बात की थी, उसमें जो शेष रहा पार्ट था उसके बारे में हम बात शुरू करते हैं। इसमें हमने बात की थी आंतरिक शरीर और शरीर क्रिया विज्ञान की, जिसके अंतर्गत पिछले वीडियो में हमने त्वचा और पेशी विन्यास और गमन के बारे में बात कर चुके थे हम। अब हम बात करते हैं कंकाल। कंकाल के पश्चात पाचन तंत्र और पोषण है, डाइजेस्टिव सिस्टम एंड फीडिंग। श्वसन तंत्र है, रेस्पिरेटरी सिस्टम, परिसंचरण तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, संवेदी अंग और जनन, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। अब हम बात करते हैं कंकाल तंत्र की। इसका जो कंकाल तंत्र है Lamprey में वास्तविक अस्थि नहीं होती है, बल्कि इसमें नोटोकॉर्ड और उपास्थि होते हैं, जिसमें नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड एक सलाखा सदृश, सलाखा सदृश का मतलब है एक लंबी ऐसी रॉड जैसी संरचना होती है, रॉड जैसी संरचना जो कि इसके जीवन पर्यंत पाई जाती है और उसमें कड़े संयोजी ऊतकों के द्वारा वो घिरी हुई रहती है, आच्छादित रहती है। इसमें जो जीवन पर्यंत अक्षीय कंकाल के रूप में जो बना रहता है और यह संरचना और कार्य दोनों में एम्फिऑक्सिस की नोटोकॉर्ड के समान ही होती है। अब हम बात करते हैं इसमें उपास्थि। यह कार्टिलेज के शेष जो कंकाल उपास्थि है वो कार्टिलेज का पूरा कंकाल है वो इसका उपास्थि का बना होता है और इसमें निम्नलिखित संरचनाएं होती है, जिनमें हम देखते हैं सबसे पहले तंत्रिका रज्जु। तंत्रिका रज्जु दोनों तरफ पूर्व कशेरुकाओं के दोनों तरफ पाई जाती है, जो कि शलाका सदृश यानी कि एक डंडी के समान होती है और जिसे तंत्रिका चाप या न्यूरल आर्च बोलते हैं। मस्तिष्क और संवेदी अंगों को बंद रखते हुए कपाल और संवेदी कोष पाए जाते हैं, जिनको करोटी कहते हैं। क्लोम क्षेत्र को सहारा देते हुए एक जटिल क्लोम कंडी, जिसको ब्रैंकियल बास्केट कहते हैं, यह पाई जाती है। और इसमें आप देखते हैं एक मजबूत जिह्वास्थि पाई जाती है और जिह्वास्थि के बाद में मुख को घेरते हुए एक बलाकार उपास्थि एनुअल कार्टिलेज का एक चक्र होता है। हृदय और हृदय के चारों तरफ को ढकती हुई एक अस्थि की संरचना पाई जाती है। तो इस प्रकार इसमें हम देखते हैं कि ये इसके कंकाल तंत्र की बात हुई, अब हम बात करते हैं इसके पाचन तंत्र की। पाचन तंत्र, अब हम देखते हैं कि पाचन तंत्र में इसका मुख जो है, मुख कीप के समान होता है और यहाँ से शुरू होकर और दुम से थोड़ा सा पहले जहाँ पर डाईफाई सर्कल पुच्छ का फिन पाया जाता है, उससे थोड़ा सा जस्ट आगे छिद्र पाया जाता है, वहाँ तक इसकी एनस, वहाँ पर एनस स्थित होती है। तो मुख गुहा से शुरू होकर एनस तक इसकी पाचन नली पाई जाती है। इसके मुख को, मुख की गोल होता है और उसमें चारों तरफ मुख छिद्र के चारों तरफ रिंग जैसी संरचना पाई जाती है। उसको मुख है वो मुख गुहा में खुलता है। जिह्वा की पिस्टन सदृश आगे की ओर गति से मुख बंद किया या खोला जा सकता है। और इसमें हम देखते हैं यहाँ पर मुख पीछे की ओर दो नलियों से मिलने से बनता है, जिसमें एक पृष्ठ ग्रसिका फेरिंग्स और दूसरी है श्वसन ग्रसनी नली, अंधनाल जैसी होती है, जिनके प्रत्येक पार्श्व पर सात आंतरिक क्लोम छिद्र होते हैं, जिनको इंटरनल गिल स्लिट्स कहते हैं। गुठिका या बीलम नामक कपाट जैसी संरचना ग्रसनी में भोजन को ले जाने से रोकती है। कोई स्पष्ट आमाशय नहीं होता है। पीछे की ओर ग्रसिका द्वारा एक सीधी नली आंत्र में खुलती है, जो कि अवस्कर में एक छोटी मलद्वार या गुदा में समाप्त हो जाती है। आंत्र के अंदर सर्पिल कपाट पाए जाते हैं, स्पाइरल वाल्व पाए जाते हैं। इन जो सर्पिल कपाट है इसको अंधेरिय बलन भी कहते हैं। पाचन ग्रंथि भली प्रकार विकसित होती है। जिह्वा के नीचे खुलने वाली एक जोड़ी मुख या लार ग्रंथि जिनको कहते हैं, एक प्रतिस्कंदक एंटीकोगुलेंट साबित करती है, जो कि आंत्र के अग्रभाग को घेरते हुए एक द्वीपकालिक हृदय यकृत होता है। पित्ताशय और यकृत वाहिनी यद्यपि एमोसी डिंबक लार्वा में होते हैं, परंतु वयस्क में नहीं होते हैं। अग्नाशय प्लीहा की उपस्थिति संदिग्ध है। अब हम बात करते हैं श्वसन तंत्र की। श्वसन तंत्र में रेस्पिरेटरी सिस्टम में श्वसन ग्रसनी और देह भित्ति। बात करते हैं श्वसन तंत्र की। इसमें आप देखेंगे श्वसन तंत्र है, इसमें श्वसन ग्रसनी और देह भित्ति के मध्य प्रत्येक पार्श्व में गोलाकार क्लोम कोष्ठ, जिसको गिल पाउच कहते हैं, सात क्लोम स्थित होते हैं और वे एक दूसरे से कला सदृश अंतराक्लोम पटों के द्वारा पृथक होते हैं। प्रत्येक क्लोम कोष्ठ में संवहनी क्लोम तंतुओं या पट्टिकाओं की एक श्रेणी सीरीज़ होती है। क्लोम कोशिकाओं का रुधिर क्लोम कोष्ठों के जल से ऑक्सीजन को ग्रहण करता है और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देता है। प्रत्येक क्लोम कोष्ठ बाहर को एक बाह्य क्लोम छिद्र एक्सटर्नल गिल स्लिट द्वारा और श्वसन ग्रसनी से एक आंतरिक क्लोम छिद्र द्वारा संचार करता है। डिम्बक Lamprey के अंतर्गत ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। वास्तविक मछलियों की भांति श्वसन जलधारा मुख में से प्रवेश करती है और क्लोम छिद्रों से बाहर निकल जाती है। परंतु वयस्क Lamprey में श्वसन के लिए जल क्लोम कोष्ठों में दोनों ओर स्थित सात गोल बाह्य क्लोम छिद्रों से ही अंदर बाहर आता जाता है। यह विधि आवश्यक है क्योंकि भोजन करते समय मुख की द्वारा दूसरी मछली से संलग्न रहने पर जल मुख से होकर प्रवेश नहीं कर सकता है। जो बीलम है या गुंठिका है, ग्रसनी के जल को मुख गुहा में प्रवेश करने से रोकता है। इस प्रकार ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें। परिसंचरण तंत्र, हृदय एक आलिंद एवं एक निलय का बना होता है। पतली भित्ति जो आलिंद होता है और निलय होता है वो मोटी भित्तियुक्त होता है। कोई धमनी शंकु नहीं होता और रुधिर में हीमोग्लोबिन युक्त लाल रुधिर कणिकाएँ एवं श्वेत रुधिर कणिकाएँ दोनों ही पाई जाती है। अब हम बात करते हैं परिसंचरण तंत्र की। तो परिसंचरण तंत्र में परिसंचरण तंत्र एम्फियोक्सिस के समान है इसका। हृदय एवं मोटी भित्ति वाले एक हृदय आवरण से बंद रहता है हृदय, जिसे एक उपास्थि की पट्टी का सहारा देती है। हृदय क्लोम कोष्ठों के अंतिम जोड़े के ठीक पीछे प्रतिपृष्ठ और की ओर स्थित होता है। शरीर के विभिन्न भागों से रुधिर एक छोटे सिरा पात्र, जिसमें साइनस विनोसस कहते हैं, में वापस आता है। सिरा पात्र से रुधिर आलिंद में और फिर निलय में जाता है। इसके पश्चात निलय में संकुचन से रुधिर एक अधर महाधमनी, वेंट्रल ऑर्टा जिसको कहते हैं, में पंप होता है और वेंट्रल ऑर्टा से रुधिर क्लोम की सात जोड़ी अभिवाही क्लोम धमनियाँ, एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरीज को रुधिर देती है और यहाँ CO2 को छोड़ दिया जाता है और ताज़ा O2 है वो इनके द्वारा ले ली जाती है। इस प्रकार ये सात जोड़ी जो अभिवाही क्लोम धमनियाँ एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी, ये कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज करने में महत्वपूर्ण होती है। रुधिर सात जोड़ी ईफ्रेंट ब्रैंकियल आर्टरीज अपवाही क्लोम धमनी द्वारा एक मध्यवर्ती पृष्ठ महाधमनी, जिसको डॉर्सल एओर्टा में कहते हैं, में एकत्रित होता है और शरीर के विभिन्न भागों को वितरित किया जाता है। एक यकृत निभाई का सिरा हेपेटिक पोर्टल वेन होती है, परंतु यह यकृत निभाई का सिरा का जो है रीनल पोर्टल वेन का अभाव होता है।
सॉरी, वृक्क निवाहिका सिरा का अभाव होता है, जबकि एक यकृत निवाहिका सिरा पाई जाती है। अब हम बात करते हैं इसमें उत्सर्जन की, एक्सक्रीशन की। वृक्क किडनी मध्य जो मीजोनेफ्रिक है वो मध्य वृक्कक होता है। ये मध्य पृष्ठ स्थिति में आंतरयोजनी द्वारा निलंबित लंबी पट्टी के समान संरचनाओं में एक जोड़ी पाई जाती है। जब रुधिर बॉमेन संपुट के अंतर्गत में स्थित केशिका गुच्छकों या ग्लोमेरुलस में प्रभावित होता है, प्रवाहित होता है, तो उसमें से मूत्र जनन नलिकाएं नाइट्रोजनस पदार्थ को बाहर निकाल देती है और मध्य वृक्क वाहिनी या मूत्र वाहिनी में उड़ेल दिया जाता है। तो यह नलिका सदृश मूत्र वाहिनी प्रत्येक यूरेटर वृक्क के स्वतंत्र एवं जनन तंत्र, मूत्र जनन तंत्र के कोटर में ले जाती है और जो कि उसे मूत्र पेपिला द्वारा बाहर खाली कर दिया जाता है। अब हम बात करते हैं इसके तंत्रिका तंत्र की। वयस्क Lamprey का मस्तिष्क बहुत आदिम प्रकार का होता है, प्रिमिटिव टाइप का होता है, और इसमें अग्र मस्तिष्क में दो बड़ी घ्राण पालियां जिनको ऑल्फैक्टरी लोब्स कहते हैं होती है और दो प्रमस्तिष्क गोलार्ध होते हैं। ये सभी संरचनाएं एक डायनसेफेलॉन से संलग्न होती है जिसके पृष्ठ तल पर एक पीनियल अंग होता है और प्रतिपृष्ठ पर एक चौड़ा इन्फंडिबुलम होता है। मध्य मस्तिष्क से में बड़ी दृक पालियों का एक जोड़ा होता है। पश्च मस्तिष्क जिसको हाइंड ब्रेन कहते हैं में एक अनुप्रस्थ अल्पवर्धित अनुमस्तिष्क यानी सेरेबेलम और एक भली भांति विकसित मेडुला ऑब्लोंगेटा होता है। मस्तिष्क में अन्य वर्टिब्रेट की भांति चार वेंट्रिकल्स निलय होते हैं और दस जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती है। रीढ़ रज्जु स्पाइनल कॉर्ड फीते के समान चपटी संरचना होती है। ब्रैंकियोस्टोमा की भांति रीढ़ तंत्रिकाओं की पृष्ठ और प्रतिपृष्ठ मूलें पृथक रहती है। अन्य वर्टिब्रेट्स की भांति एक साथ नहीं जुड़ती है और अनुकंपी यानी सिंपैथिक तंत्रिका तंत्र अल्प विकसित होता है इसमें और तंत्रिका तंत्र के भाग है वो विकसित होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके सेंसरी ऑर्गन्स की, संवेदी अंगों की। तो संवेदी अंग है उसमें घ्राण कोश देखते हैं, दूसरा पार्श्वीय नेत्र हो गए तो इसमें, तीसरा पीयूषधानी यानी पिट्यूटरी पाउच होता है, चौथा इसमें पीनियल नेत्र होते हैं, आंतरिक कर्ण पाए जाते हैं, टेस्ट बड्स या स्वाद कलिकाएं पाई जाती है और पार्श्व रेखा तंत्र लेटरल लाइन सिस्टम पाया जाता है। अब बात करते हैं हम इसमें घ्राण तंत्र की। तो घ्राण तंत्र है इसका, वो एकमात्र मध्य पृष्ठ बाह्य नासारंध्र एक छोटे घ्राण कोश में खुलता है। इसमें दो घ्राण पालियाँ पाई जाती है, जिसमें से दो तंत्रिकाएँ आती हैं। पीयूषधानी पिट्यूटरी ग्लैंड या पिट्यूटरी पाउच जिसको कहते हैं, घ्राण कोश प्रतिपृष्ठ और अज्ञात कार्य की लंबी नलिका बनाता है, जिसे पीयूषधानी कहते हैं। दो पार्श्वीय नेत्र पाए जाते हैं और पार्श्वीय नेत्र जिनमें लिम्बक स्नायु सस्पेंशन लिगामेंट होते हैं, सस्पेंसरी लिगामेंट लिगामेंट्स होते हैं और पक्ष्माभी उपकरण का इनमें अभाव होता है। तो इस प्रकार इसमें ये संवेदी अंग है और इसमें पीनियल ग्रंथि या पीनियल नेत्र जो कि बीच में होता है, स्पष्ट लेंस और वर्णयुक्त दृष्टिपटल द्वारा संभवतः अंधकार से प्रकाश में भेद कर सकता है, ये पाया जाता है। और प्रत्येक आंतरिक कर्ण में एक एक तुम्बिका जिसको एम्पुला कहते हैं, केवल दो ऊर्ध्वाधर अर्धवृत्ताकार नलिकाओं जिसमें यूट्रिकुलस और सैकुलस स्पष्ट नहीं होते हैं के द्वारा बना होता है। फेरिंग्स में स्वाद कलिकाएँ पाई जाती है और शरीर के दोनों पार्श्वों में और सिर के नीचे स्थित पार्श्व रेखा होती है। संवेदी अंग संभवतः जल की गतियों को ज्ञात करते हैं और लवणीय जल में शिकार को खोजने के लिए Lamprey विद्युत क्षेत्रों को उत्पन्न करती है। अब बात करते हैं हम इसमें जनन की। जनन की प्रक्रिया है इसमें आप देखते हैं कि जो Lamprey है वो समुद्री जल में पाया जाता है, लेकिन इसका एक इम्पॉर्टेंट खास करेक्टर ये है कि जब ये जनन करता है तो पास के किसी सरिता, नदी या ऐसी जगह आता है जहाँ पर स्वच्छ जल पाया जाता है। तो इसमें देखते हैं हम लिंग पृथक होते हैं, एक लिंगाश्रयी है, लैंगिक परिपक्वता होने पर एक बड़ा गोनेड्स है, अधिकांश उदर भाग को घेर लेता है, कोई जनन वाहिनी नहीं होती है इसमें। परिपक्व अंडे और शुक्राणु जनन से प्रगुहा यानी सीलोम में आ जाते हैं और जनन छिद्रों से जनन मूत्र कोटर में आ जाते हैं और जनन मूत्र छिद्र से शरीर छोड़कर जल में चले जाते हैं। अब जब इनका जनन ऋतु होता है, बसंत या ग्रीष्म ऋतु के आरंभ में Lamprey लैंगिक रूप से परिपक्व हो जाते हैं और पास के किसी ताजे जल की सरिता या नदी में प्रजनन के लिए प्रवास करते हैं। नर जंतु अपने मुख कीप से रेतीली जगह को हटाकर, कंकड़ हटाकर एक छिछला गोल गर्त या गड्ढे का आकार का घोंसला बनाता है। मादा जब घोंसले के किसी पत्थर से संलग्न हो जाती है तब नर अपनी दुम उसके चारों ओर लपेट लेता है तथा अंडे और शुक्राणु स्खलित कर दिए जाते हैं। एक से अधिक जोड़े उसी घोंसले में अंडजनन करने की प्रक्रिया करते हैं और वयस्क अंडजनन के पश्चात मर जाते हैं। निषेचन इनमें बाह्य होता है, बाह्य जल में होता है और एक बड़ा समुद्री Lamprey लगभग तेईस हजार के आसपास अंडे देता है और वयस्क नर उनके ऊपर जब शुक्राणु छोड़ता है तो शरीर के बाहर ही इनका निषेचन होता है। इसके पश्चात वयस्क जो मादा है और नर है वो मर जाते हैं और जो इनके अंडे हैं वो उस नेस्ट में, घोंसले में सुरक्षित रहते हैं। इसके पश्चात इनमें परिवर्धन होता है। अब इसमें बात करते हैं हम कि प्रत्यक्ष परिवर्धन है या अप्रत्यक्ष परिवर्धन, तो इनमें अप्रत्यक्ष परिवर्धन पाया जाता है। इनमें एमोसीट लार्वा नामक एक संरचना है जिसका हम विस्तृत अध्ययन करेंगे अगले वीडियो के अंदर।